नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको राजस्थान में भारत के सभी Law graduates के लिए निकली District Judge की लेटेस्ट वैकेंसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे, जिसमें भारत के सभी एलिजिबल Law graduates अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही यूजफुल वीडियोस को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, दिनांक 5 जनवरी 2021 को राजस्थान हाई कोर्ट जोधपुर ने राजस्थान में District Judge के खाली पदों को भरने के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें एलिजिबल कैंडिडेट्स ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म डेट 27/1/2021 से स्टार्ट होंगे और आप उनको 27 फरवरी 2021 शाम 5 बजे तक भर पाएंगे। अब नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर करंट ईयर की 60 वैकेंसीज़ हैं और पिछले वर्षों में खाली रह गई बैकलॉग की 25 वैकेंसीज़। इस प्रकार टोटल आपकी जो 85 वैकेंसीज़ हैं उनके लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो दोस्तों, अब एज क्राइटेरिया देख लेते हैं। तो इस पोस्ट के लिए आपकी एज 1 जनवरी 2022 को 35 ईयर्स से 45 ईयर्स के बीच होनी चाहिए। यदि आप रिजर्व कैटेगरी जैसे S C, S T, O B C या महिला हैं तो आपको अधिकतम उम्र सीमा में 5 वर्ष की छूट मिलेगी। तो दोस्तों, फॉर्म की एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में आप जान लेते हैं। तो आप अगर जनरल ओबीसी कैंडिडेट हैं या अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो आपको ग्यारह सौ रुपये की फ़ीस पे करनी होगी। वहीं अगर आप राजस्थान के S C S T candidate हैं और या फिर आप डिसेबिलिटी पर्सन हैं किसी भी स्टेट के, तो आपको केवल पाँच सौ पचास रुपये फीस ही देनी होगी। तो दोस्तों, अगर आप अदर स्टेट के हैं, किसी रिजर्व कैटेगरी में आते हैं जैसे एस सी एस टी, तो आप उस स्थिति में, अ, जनरल कैटेगरी में ही काउंट होंगे यहाँ राजस्थान में, तो आपको पूरी ग्यारह सौ रुपये फीस पे करनी होगी। तो अब एलिजिबिलिटी के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके पास बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट से 3 ईयर या 5 ईयर की लॉ डिग्री होनी चाहिए और कोर्ट में एज ए Advocate Practice का कम से कम 7 वर्ष का अनुभव होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको अपनी एक्चुअल प्रैक्टिस का प्रूफ भी देना होगा, जिसके लिए आपको अपने जो 10 जजमेंट्स हैं उनकी डिटेल भी देनी होगी। तो दोस्तों, इस नोटिफिकेशन को आप राजस्थान हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट www.hcraj.nic.in से डाउनलोड कर सकते हैं या आप हमारे Telegram channel से जुड़ करके इसे प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, Telegram channel का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर आपको Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, जिससे आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद वहां पर सिलेबस प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।